दोस्तों नमस्कार ये है मागदर्शन फार सिविल सर्विसेज मैं अनुराग शवधरी दोस्तों आज की वीडियो में प्रस्तुत है विभिन प्रतियोगी परिच्छाओं की द्रिश्टी से महतवपोंड मागदर्शन क्विज का भाग 5 इसमें हम 10 बहुबिकल्पी प्रकार के प्रश्णों को साल्व करेंगे दोस्तों ये प्रश्ण बहुत ही महतवपोंड है आप इसे तयार कर लिजे वीडियो के आखिर में हम मागदर्शन क्विज संख्या 4 में पूछे गए प्रश्ण का सही जवाब देने वाले साथियों के नाम भी बताएंगे तो इसलिए वीडियो को लाश्क तक देखेगा दोस्तों आज भी आपके लिए एक प्रश्ण होगा जिसका सही जवाब आपको कमेंट बाक्स में देना है और सही जवाब देने वाले कंडिडेट्स की नाम हम मागदर्शन क्विज की अगली कड़ी में प्रकासित करेंगे तो आएए शुरू करते हैं आज का वीडियो मागदर्शन क्विज संख्या 5 दोस्तों आज की वीडियो का पहला प्रश्ण है कुरोना वाइरस से संबंधित है दोस्तों किसने कुरोना वाइरस महमारी को अंतराष्टी आपातकाल घोसित किया था आपसन है आपके WTO, WHO, UNO या फिर UNICEF तो दोस्तों कुरोना वाइरस महमारी जिससे पूरी दुनिया जो है तबाह रही और पूरी दुनिया में इसने अपना प्रभाव दिखाया कुरोना वाइरस महमारी को इंटरनेशनल इमर्जेंसी किस संस्था द्वारा घोसित किया गया था तो सही उत्तर है आपका आपसन भी WTO द्वारा कुरोना वाइरस महमारी को अंतराष्टी आपात घोसित किया गया अगला प्रश्ण देखते हैं दोस्तों भारती महिला बैंक से संबंदित है भारती महिला बैंक की अस्थापना वर्स 2013 में की गई थी इसका मुख्याला mapping है दोस्तों भारती महिला बैंक ये जो कांसेप्ट है महिला बैंक का इसमें उच्चस्त अधिकारी से लेकर सभी कर्मचारी इसकी महिलाएं होती है इसकी अस्थापना वर्स 2013 में की गई थी आपको बताना है कि इसका मुख्याले कहां पर इस्थित है आपसन है आपके मुंबई, चेन नई, नई दिल्ली या फिर कुलकाता तो दोस्तों भारती महिला बैंक का मुख्याले नई दिल्ली में इस्थित है सही उत्तर है आपसन सी नई दिल्ली अगला प्रश्न देखते हैं बौध धर्म के सिध्धान्त कितने आरे सत्यों पर आधारित हैं आपने प्राचीन भारत का इतिहास पढ़ते समय जैन धर्म और बौध धर्म का आध्यन किया है और बहुत ही आसान कोश्चन है बौध धर्म के जो सिध्धान्त हैं या विचार हैं वो कितने आरे सत्य पर आधारित हैं आपसन है आपके दो, चार, साथ या फिर आठ तो सही उत्तर है दोस्तों बौध धर्म के सिध्धान्त चार आरे सत्यों पर आधारित है अगला प्रशन देखते हैं मागदरिशन क्विज संख्या 5 का चौथा प्रशन सद्भावना दिवस कब मनाय जाता है बहुत ही महत्वपूर्ण प्रशन है भारत के संदर में है दिवस और जो हमारे महत्वपूर्ण दिन और सप्ताह मनाय जाते है उनसे संबंधित है ये प्रशन सद्भावना दिवस कब मनाय जाता है आपसन है आपके 19 नवंबर 20 अगस्त 20 जुलाई या फिर 12 जन्वरी तो सही उत्तर है दोस्तों आपसन भी 20 अगस्त को सदभावना दिवस के रूप में मनाया जाता है अगला प्रश्ण देखते हैं पांचवा प्रश्ण वह नदी घाटी जिसे भारत का रूर प्रदेश के नाम से पुकारा जाता है आपसन है आपके दामोदर, कृष्णा, गोधावरी या फिर गंगा दोस्तों रूर प्रदेश जर्मनी का अध्योगिक प्रदेश है और ये प्रदेश संसाधनों की द्रिष्टी से बहुत ही महतपूर है भारत का रूर प्रदेश छोटा नागपूर पठार को कहा जाता है जिसमें 36 गड़ और उडिशा को कुछ भाग आता है तो यहाँ पर बहने वाली नदी उसको आपको चिन्हित करना है वही इस प्रशन का सही उत्तर होगा छोटा नागपुर पठार के में बहने वाली नदी जो है तो इसमें वही प्रश्ण पूछ रहा है कि वह नदी घाटी जिसे भारत का रूर के नाम से पुकारा जाता है या जाना जाता है तो सही उत्तर है दोस्तों आपसन ए दामूदर नदी घाटी को भारत के रूर के नाम स जाना जाता है अगला प्रश्ण यानि मागदर्शन क्विर संख्या 5 का छठा प्रश्ण है पृत्वी के सबसे भीतर वाला भाग जिसको की क्रोड कहते हैं ये किसका बना होता है आपसन है आपके तांबा और जस्ता एल्यूमिनियम और लोहा सिलिकान और मैगनिसियम लोहा और निकल तो दोस्तों पृत्वी के सबसे भीतर का भाग जिसको की कोर या क्रोड कहा जाता है ये लोहा और निकल से बना होता है लोहा और निकल देखिए निकल का जो संकेत होता है एन आई होता है और लोहा का संकेत यफी होता है तो 60 फार्म में जो पिर्थवी के क्रोड को निफे भी कहा जाता है तो सही उत्तर हो जाएगा पिर्थवी के सबसे भीतर वाला भाग क्रोड लोहा और निकिल का बना होता है सात्वा प्रश्ण देख लेते हैं प्रवंध कोस एक पुस्तक है प्राचीन भारत के इतिहास संबंधित है ये पुस्तक प्राचीन भारती साहित प्रवंध कोस इसके रचाईता कौन है आपसन है आपके सिल्पी मंडल, बांकी दास, मोहन राज और राज सेखर तो सही उत्तर है दोस्तों आपसन D प्रबंध कोश के रचता राज सेखर थे आठ्वाशण देखते हैं दोस्तों बहुत ही महत्पून प्रशन है भारती राजविवस्था भारती सासान और राजनी से भारत की पहले बिदेश मंतरी यानी भारत के पहले फारेंच मिनिस्टर या एक्स्टरनल अफेयर मिनिस्टर कौन थे आपसन है आपके लाल बहादुर सास्त्री, जे एल नहरू, गुलजारी लालनन्दा या इन में से कोई भी नहीं तो दोस्तों भारत के पहले विदेश मंत्री पंडित जवाहर लाल नहरू ही थे और प्रधान मंत्री के साथ साथ इनके पास विदेश मंत्रा लेका भी चार्ज या प्रभार था तो सही उत्तर है भारत के पहले विदेश मंत्री जवाहर लाल नहरु थे और जवाहर लाल नहरु को विदेश नीत का या भारत की विदेश नीत का मुख्य सिल्पी या निर्माता भी कहा जाता है आधुनिक भारत का निर्माता भी जो है पंडित जवाहर लाल नहरु को कहा ज गई है तो जो आज हम सास्त्री संगीत या सास्त्री जो सास्त्री संगीत के बारे में जो हम जानते हैं उनके सिध्धानतों की विवेशना प्राचीन रूप में प्राचीनतम रूप में सबसे पहले कहां की गई है आपसन है आपके रिगवेद या जुरवेद सामवेद या फ भारती संगीत का जनक भी साम वेद को कहा जाता है तो सही उत्तर है सास्त्री संगीत के सिध्धानतों के विवेशना सबसे पहले साम वेद में की गई है इस वीडियो का यानि मागदशन क्विज संख्या 5 का आखरी और दस्वा प्रशन जो है कला और साहिते से संबन्धित है देखिए एक परसिद्ध चित्र है दोस्तों काला चांद काला चांद नामक चित्र का चित्रांकन किस चित्रकार द्वारा किया गया है आपसन है आपके सतीस गुजराल जै मिनी राय नंदलाल बोस या फिर अवनींदरना टैगोर तो सही उत्तर है दोस्तों काला चांद ना अब आईए जान लेते हैं मागदर्शन क्विज संख्या 4 में पूछे गए प्रश्न का सही जवाब देने वाले जो हमारे साथी हैं उनका नाम तो मागदर्शन क्विज संख्या 4 के विजेताओं के नाम है रविशंकर मिस्रा जी, त्रिलोकी यादो जी, दिनेज धवानिया, पार्थ महान और चौहान जी हैं इनका नाम पूरण ही दिख रहा है सहदेयो सिंग जी हैं और अनीता निशाद जी हैं दोस्तों मागदर्शन फार सिविल सर्विसेज को तरफ से आप सभी को बहुत बहुत बधाई और सुबकामना हैं आप अपने लक्ष में सफल हों मेरी यही सुबकामना है दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बाक्स में जरूर बताईएगा और आपके लिए जो प्रश्न है वो प्रश्न है एक महतपूर्ण पुस्तक है आपको उसके राइटर का नाम बताना है पुस्तक का नाम है इटर्नल इंडिया दोस्तों बहुत ही महतपूर्ण पुस्तक है मैं बता दे रहा हूँ इटर्नल इंडिया इटर्नल इंडिया नामक पुस्तक के रा कमेंट बाक्स में देंगे उनको हम मांगदर्शन क्विच के अगले कड़ी में या अगले पार्ट में उनके नाम प्रकासित करेंगे वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बाक्स में जरूर बताईएगा वीडियो को लाइक करें शेयर करें और इस चैनल मांगदर्शन फा नवाद दोस्तों नमस्कार